हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं दामिनी यादव और आप देख रहे हैं ए ज़िंदगी। आमतौर पर होता क्या है कि हम अपनी ज़िंदगी में लिखने पढ़ने या कुछ नया सीखने को हमेशा स्कूल, कॉलेज या प्रोफेशनल लाइफ से जोड़कर देखते हैं। कहने का मतलब कि जब तक इन जगहों पर ज़रूरी ना हो, हम कुछ भी नई स्किल सीखने में या कुछ भी नया करने में एक तरह की झिझक, एक तरह का बदलाव या उस बदलाव से जुड़ी तकलीफ़ महसूस करते हैं। और कोई भी नई स्किल सीखने में या नई चीज़ अपनाने में एक तरह की रुकावट या दिलचस्पी ज़रा कम ही दिखाते हैं। यहाँ ये बात याद रखने की ज़रूरत है कि हम चाहे कोई प्रोफेशनल हों, वर्क फ्रॉम होम जैसा प्रोफाइल रखते हों या फिर हाउसवाइफ्स हों, नई चीज़ें लगातार सीखना हमारे लिए उतना ही ज़रूरी है जितना प्रोफेशनल लाइफ की रिक्वायरमेंट में ये ज़रूरी होता है। ये बात तो आप जानते हैं कि ठहरा हुआ पानी सड़ने लगता है और वो पानी जिसमें एक रवानी बनी रहती है, नई लहरें उठती रहती हैं, एक नया प्रवाह बना रहता है, उसमें हमेशा एक ताज़गी रहती है, हमेशा ज़िंदगी कायम रहती है। इसलिए प्रोफाइल चाहे जैसा भी हो, लगातार नई स्किल्स अपने अंदर डेवलप करते रहना, नई तब्दीलियां अपने अंदर लाते रहना, नए बदलाव को वेलकम करना हमारे लिए बहुत ज़रूरी होता है। तो चलिए आज कुछ बात करते हैं इसी बारे में। अगर आप एक प्रोफेशनल हैं तो अब देखिए, अगर आप एक प्रोफेशनल हैं तो अपने करियर से जुड़ी नई स्किल्स, नई टेक्नोलॉजी, नई जानकारी आप लगातार हासिल करते रहते हैं, सीखते रहते हैं, सिखाते रहते हैं। दिक्कत तब आती है जब आप एक पोजीशन पे पहुंच जाते हैं, यानी कि सीनियर बन जाते हैं, एक कंफर्ट और सेफ जोन में आ जाते हैं। तब आपको लगता है कि अब तो आप इतनी चीज़ें जानते हैं, अपने काम के बारे में आपको इतनी बारीकियां पता हैं कि आपका आने वाला सफ़र तो बिल्कुल स्मूथ हो गया है। अब आप इतना कुछ जानते हैं कि दूसरों को सिखा सकते हैं। इस जगह पर पहुंचकर अक्सर हमें ये लगता है कि हमें अब कुछ नया सीखने की ज़रूरत नहीं है, उसके बिना भी काम चल जाएगा क्योंकि हम तो इतना सीनियर हो गए। दिक्कत यहीं पर आती है। अब उदाहरण के लिए आप याद कीजिए, कुछ समय पहले तक जब तक प्रिंट मीडिया बहुत ज़्यादा एक्टिव था और कहा जाता था कि लोग चाय के साथ खबरें पीने के आदी हैं, जब तक उन्हें सुबह-सुबह न्यूज़पेपर ना मिले और न्यूज़पेपर से ताज़ा जानकारियाँ उनकी चाय में घुलकर उनके अंदर ना उतर जाएं, उनका दिन ही शुरू नहीं होता। लेकिन अब डिजिटल वर्ल्ड ने पूरी दुनिया को बदल कर रख दिया है और जब पूरी दुनिया बदली है तो इसमें सूचना देने और सूचना पाने के तरीके भी बदले हैं। अब ऐसे में लोग किसी भी खबर को जानने के लिए, कोई नया समाचार पाने के लिए या बताने के लिए अगली सुबह का इंतज़ार नहीं करते।
सूचना तंत्र इतना तेज़ी से आगे बढ़ चुका है कि कुछ ही मिनटों में डिजिटल वर्ल्ड की बदौलत ये खबर पूरी दुनिया में फैल जाती है। अब ऐसे में जो लोग इस नए तंत्र के साथ यानी कि नई टेक्नोलॉजी के साथ तालमेल नहीं बिठा सके हैं और उसी कलम और कागज़ पर आज तक ठहरे हुए हैं, जिन्होंने ये माना था कि कुछ भी बदल जाए इस पर कोई आंच नहीं आने वाली, आज ऐसे बहुत से लोग या तो सिमटे हुए हैं या अपनी नौकरी से हाथ धो बैठे हैं, और अगर ऐसा नहीं भी है तो उनके भविष्य में तरक्की के मौके बहुत सीमित हो गए हैं। एक और उदाहरण मैं आपको बताती हूँ। कुछ अर्सा पहले तक फोटोग्राफर एक ऐसा शख्स हुआ करता था जिसकी ज़रूरत हर मौके पर पेश आती थी और हेलीकॉप्टर शॉट के लिए हमें अक्सर एक एक्सपर्ट कैमरामैन की ज़रूरत पड़ती थी। लेकिन तब किसी ने सोचा था कि ये जो छोटा सा मोबाइल हाथ में आ जाएगा, इसका कैमरा हम लोगों की ज़िंदगी को इतना बदल कर रख देगा कि अब फोटोग्राफर की ज़रूरत सिर्फ बहुत ख़ास मौके पर ही पड़ेगी। और ड्रोन ड्रोन ने तो वो स्पेशल इफेक्ट देने वाले कैमरामैन की ज़रूरत ही ख़त्म कर दी है। तो कहने का मतलब ये कि अगर आप अपने प्रोफेशन में सीनियर भी हो गए हैं तो भी उस कंफर्ट जोन से बाहर निकलिए, आने वाले वक्त के लिए अपने आप को हर दिन नए तरह से तैयार कीजिए ताकि जब तक आप काम करने लायक रहें आपकी तरक्की के मौके को भी कोई प्रभावित ना कर पाए। सो ज़रूरी है अपने प्रोफेशन से जुड़ी नई स्किल, नई टेक्नोलॉजी के बारे में लगातार अपडेट होते रहना, सीखते रहना और सिखाते रहना। अगर आप वर्क फ्रॉम होम जैसा प्रोफाइल रखते हैं तो वर्क फ्रॉम होम जैसे प्रोफाइल को रखते हुए सबसे पहले जहन में एक चीज़ आती है, काम और उसके साथ ढेर सारा आराम। तो वर्क फ्रॉम करते हुए अक्सर आपके जहन में जो बात होती है वो ये कि बहुत सारा काम, लेकिन उसके साथ-साथ बहुत सारा आराम भी। तो ऐसे में अगर एक पर्टिकुलर टाइम पर कोई मीटिंग ना हो या एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड में आपको अपना काम या कोई प्रेजेंटेशन सबमिट ना करनी हो, तो आप अपने पूरे काम के साथ जुड़े अनुशासन को ख़त्म कर लेते हैं। यानी कि जब मर्ज़ी काम कर लिया, जब मर्ज़ी आराम कर लिया, जैसे मर्ज़ी बैठ गए, जैसे मर्ज़ी उठना बैठना, या फिर खाने पीने का कोई निश्चित समय ना होना, यानी कि कुल मिलाकर वो चीज़ें जो एक सॉलिड पर्सनालिटी बनाती हैं वो एक डल पर्सनालिटी में बदल कर रह जाती हैं। ये बात तो आप अपने प्रोफेशनल एक्सपीरियंस से भी जानते होंगे कि किसी भी सक्सेसफुल करियर में जितनी अहमियत टेक्निकल नॉलेज की होती है, उस काम से जुड़ी जानकारियों की होती है, उतनी ही अहमियत आपकी पर्सनालिटी की भी होती है। तो अपनी पर्सनालिटी को किसी भी हालत में डल मत पड़ने दीजिए।
अपने अनुशासन को बनाए रखिए, चाहे वो बैठने उठने के तौर तरीके हों, ड्रेसअप होने का स्टाइल हो, बातचीत का लहजा हो या सही समय पर खान पान की आदतें। ये बहुत छोटी छोटी बातें हैं, लेकिन यकीन कीजिए ये आपकी पर्सनालिटी पर कब धीरे धीरे असर डालने लगती है ये हम में से किसी को पता नहीं चल पाता है। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो धीरे धीरे आपकी पर्सनालिटी में एक तरह का चेंज आने लगेगा। जानते हैं वो चेंज कैसा है? वो चेंज ऐसा है कि बहुत मेहनत से आपके तैयार किए गए प्रोजेक्ट को प्रेजेंट करते हुए आप नहीं बल्कि कोई और ऐसी सॉलिड पर्सनालिटी वाला शख्स सामने कर दिया जाएगा जो सचमुच एक कंप्लीट पर्सनालिटी रखता हो, यानी दूसरों के सामने आपके ग्रुप, अपने वर्क या आपकी कंपनी को रिप्रेजेंट कर सकता हो। ऐसे में आप अपने ही काम को प्रेजेंट करने में उस कतार के आखिर में खड़े नजर आएंगे। तो क्या आप ऐसा चाहेंगे? प्रोफेशनल लाइफ में जितना काम और अनुशासन इन दोनों का मेल होता है, उतना ही ज़रूरी होता है बेसिक एथिक्स। यहाँ तक कि कुछ कंपनियां तो बाकायदा इस तरह के कोर्सेज कराती हैं कि एक अच्छे वर्कर को होना कैसा चाहिए। तो अपनी पर्सनालिटी में इस डलनेस की वजह से कभी भी आ, अपने आप को पीछे ना जाने दें, अपने आप को पिछड़ने ना दें। हमेशा अपने आप को अपडेट करते रहें। जगह से अपनी शख्सियत में फ़र्क मत आने दीजिए। जो भी ज़रूरी है उन स्किल्स को डेवलप करने के साथ साथ अपनी पर्सनालिटी का भी पूरा पूरा ख्याल रखें। अगर आप एक हाउसवाइफ हैं तो ये वो जगह है जहाँ पर लोग अपने आप को बदलने की ज़रूरत सबसे कम महसूस करते हैं। आमतौर पर ज़्यादातर हाउसवाइफ्स का ये मानना होता है कि हमें कौन सा कहीं बाहर जाना है, कोई ओकेजन है, ऑफिस जाना है या इन सब चीज़ों की हमें क्या ज़रूरत, हम तो अपने घर में ही खुश हैं और हमारी दुनिया तो इस घर की चार दीवारी के अंदर ही है, तो अगर कोई स्पेशल ओकेजन नहीं है तो क्या ज़रूरत है इस पचड़े में पड़ने की। जी हाँ, आमतौर पर लोगों की मानसिकता चाहे वो बाहरी तौर पर ना दिखाएं, लेकिन अंदर ही अंदर कुछ ऐसी ही होती है। अब ऐसे में आप देखिए कि खाना बनाना एक कला है, ठीक है, लेकिन खाना बनाना कला उनके लिए है जो खाना बनाने से लेकर उसे परोसने तक एक स्टाइल मेंटेन करना जानते हैं, एक प्रेजेंटेशन के बेहतरीन तौर तरीके के बारे में जानने, समझने और उसे अपनाने के इच्छुक रहते हैं। वरना क्या कहा जाता है कि घर में रोटियां ही तो बेलनी हैं। उसी तरह से जब आप अपने घर के एक-एक कोने को खूबसूरती से सजाते हैं, संवारते हैं, तो आपको पता भी नहीं चलता कि कब आपके अंदर एक बेहतरीन इंटीरियर डिज़ाइनर जन्म लेने लगता है। सो इसी तरीके से घर की चार दीवारी के अंदर रहने के बावजूद अगर आप वक्त की ताल से चाल मिलाकर चलती हैं, यानी कि तालमेल बैठाकर चलती हैं, तो भी अपने आप को एक स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी के रूप में देख सकती हैं।
दुनिया की तमाम जानकारियाँ आपको घर बैठे भी मिल सकती हैं, नई स्किल्स आप घर में रहते हुए भी डेवलप कर सकती हैं। अब देखिए, बड़ी छोटी सी बात है कि बहुत सारी माएँ ऐसी हैं जिनके बच्चे बगैर ट्यूशन के पढ़ ही नहीं पाते, क्योंकि वो अपने बच्चों की छोटी-मोटी ज़रूरतें भी पूरी नहीं कर पाती। कोई सवाल पूछने पर अक्सर उनके पास जवाब नहीं होता। लेकिन बहुत सारी माएँ ऐसी हैं जो इतनी स्ट्रॉन्ग स्किल्स रखती हैं कि उनके बच्चों को एजुकेशन में कभी किसी ट्यूशन की ज़रूरत नहीं पड़ती। ये एक बहुत मामूली सा और बहुत छोटा सा उदाहरण है कि अपने आप को समय के साथ डेवलप करके, स्ट्रॉन्ग करके, अपडेट करके आप चाहे घर के बाहर हों या घर के भीतर, अपने आप को हमेशा एक सजग नागरिक के तौर पे, एक सजग व्यक्ति के तौर पर आगे बढ़ा सकते हैं। सो आत्मसम्मान का पहला पड़ाव, रिस्पेक्ट का पहला पड़ाव अपने आप से शुरू होता है, अपने घर से शुरू होता है, बाहरी दुनिया का नंबर उसके बाद आता है। सो आप में ऐसा नया क्या है जिसकी वजह से आपको सराहा जाए, ये सवाल आपको खुद से करने की ज़रूरत है। वक्त की ज़रूरत को पहचानिए। कोई भी नई स्किल आप सिर्फ इसलिए ना सीखें कि उससे प्रोफेशनल लाइफ में कोई फ़र्क पड़ता है, बल्कि पर्सनल लाइफ में भी अपने आप को सजग, सतर्क और हमेशा अपडेट रखें, क्योंकि इसका फ़र्क आप खुद अपनी पर्सनालिटी भी में महसूस करेंगे। तो समय के साथ मिलाइए ताल से ताल और रहिए अपडेट। इसी तरह के वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही लाइक, शेयर और कमेंट भी ज़रूरी है।